नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। bihar की राजनीति का सियासी पारा इन दिनों बेहद गरमाया हुआ है, जहां bihar में एक तरफ उपचुनाव को लेकर तमाम तैयारियां चल रही है, तो वहीं बात की जाए छात्र संघ चुनाव की तो patna यूनिवर्सिटी में दो सालों के बाद छात्र संघ के चुनाव हुए, जो कई मायनों में बेहद दिलचस्प रहे। इस बार पूरे युवाओं का ध्यान patna यूनिवर्सिटी स्टूडेंट इलेक्शन की तरफ था। इस स्टूडेंट इलेक्शन में कई चीजें देखने को मिली जो कि बिल्कुल अलग और दिलचस्प थी। लेकिन इस छात्र संघ चुनाव के संपन्न होने के बाद JDU ने एक बार फिर से खुद को स्थापित कर दिखाया है, जहां सेंट्रल पैनल के पांच पदों में से चार पद JDU के खाते में गिरे हैं, तो वहीं JDU ने इस बात को साबित कर दिया है कि वो नंबर वन पार्टी है। ग्राउंड लेवल पर युवाओं के बीच JDU की खासी लोकप्रियता है और यही वजह है कि JDU ने अध्यक्ष पद समेत तमाम अन्य तीन पद भी अपने खाते में ले लिए और कहीं ना कहीं दूसरे दल को ये चुनौती दी है कि JDU का सामना करना कोई छोटी बात नहीं है, JDU को टक्कर देना इतना आसान नहीं है। जहां एक तरफ bihar की जो मुख्य राजनीति है वहां JDU और राजद एक साथ है, महागठबंधन की सरकार चल रही है, नीतीश और तेजस्वी ने मिलकर सरकार बनाई है। तो वहीं अगर patna यूनिवर्सिटी स्टूडेंट इलेक्शंस की बात की जाए तो इस छात्र संघ चुनाव में JDU और राजद आमने सामने थी, जहां JDU ने RJD की हवा निकाल दी है। RJD को ये समझा दिया है कि JDU ग्राउंड लेवल पर कितनी मजबूत है, युवाओं के बीच JDU की कितनी पकड़ है और कहीं ना कहीं JDU इस बात को स्थापित करने में पूरी तरीके से कामयाब हो गई है। आपको बता दें कि patna यूनिवर्सिटी छात्र संघ चुनाव का रिजल्ट शनिवार को ही आ चुका है और अब मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने जीतने वाले तमाम उम्मीदवारों से मुलाकात कर उन्हें गुलदस्ता भी भेंट किया, जिसकी तस्वीरें भी सामने आई है। और अब जो राजनीति हो रही है वो RJD बनाम JDU के देखी जा रही है इस छात्र संघ चुनाव को लेकर। दरअसल patna विश्वविद्यालय में छात्र संघ चुनाव दो सालों के बाद संपन्न हुआ। इसमें लगभग चौवन दशमलव तीन आठ प्रतिशत मतदान हुआ। पंजीकृत चौबीस हजार पाँच सौ तेईस मतदाताओं में से तेरह हजार तीन सौ सैंतीस ने अपने मताधिकार का प्रयोग किया। शनिवार देर रात चुनाव परिणाम घोषित कर दिए गए। उसके बाद से कहीं खुशी तो कहीं गम का माहौल बन गया है। छात्र संघ चुनाव परिणामों को लेकर सियासत भी शुरू हो गई है। सत्ता की मुख्य धारा में काम करने वाले राजनीतिक दलों की ओर से एक दूसरे पर वार प्रतिवार शुरू हो गया है। चुनाव में नीतीश कुमार की पार्टी से जुड़े छात्र संगठन छात्र जदयू ने बेहतर प्रदर्शन किया है। सेंट्रल पैनल में पांच में से चार पद छात्र जदयू के उम्मीदवारों ने जीत लिए। अध्यक्ष सहित चार पदों पर छात्र जदयू ने जीत दर्ज की है। छात्र जदयू ने के आनंद मोहन ने अध्यक्ष पद के कड़े मुकाबले में एनएसयूआई के शाश्वत शेखर को हराया है। उपाध्यक्ष पद भी छात्र जदयू के खाते में गया। प्रत्याशी विक्रमादित्य सिंह एबीवीपी की प्रतिभा से एक हजार तीन सौ उनतीस वोट से जीते। विक्रमादित्य को चार हजार पचपन वोट मिले, जबकि प्रतिभा को दो हजार सात सौ छब्बीस मत प्राप्त हुए। वहीं संयुक्त सचिव पर छात्र जदयू की संध्या कुमारी की जीत दर्ज हुई है। कोषाध्यक्ष पद पर जदयू के रविकांत ने जीत दर्ज की है। उन्होंने एबीवीपी के वैभव को कड़े मुकाबले से हराया। एक पोस्ट एबीवीपी के पास गया। महासचिव पद पर बीजेपी समर्थित एबीवीपी के विपुल कुमार ने जीत दर्ज की। गौरतलब है कि इस जीत हार का राजनीतिक विश्लेषण शुरू हो गया है। पटना विश्वविद्यालय छात्र संघ के नए अध्यक्ष आनंद मोहन ने कहा है कि नीतीश कुमार की कल्याणकारी योजनाओं का असर छात्र संघ चुनाव में दिखेगा और ये दिखा भी। सेंट्रल पैनल में संगठन का डंका बजा है। उन्होंने कहा कि छात्र जदयू में उत्साह और उमंग का माहौल है। उन्होंने मतदाताओं को धन्यवाद दिया। इस बीच सरकार के सहयोगी तेजस्वी यादव छात्र संघ चुनाव में फिसड्डी साबित हुए। छात्र राजद को एक भी सीट नहीं मिली। साथ साथ एनएसयूआई एवं वाम दलों के छात्र संगठनों का भी खाता नहीं खुला। पप्पू यादव को भी इस चुनाव में छात्रों ने पूरी तरीके से नकार दिया। परिणाम सामने आने के बाद जदयू के प्रवक्ता अभिषेक झा ने कहा कि हर वर्ग में नीतीश कुमार को लोग पसंद करते हैं, चाहे बुजुर्ग हो, युवा हो या फिर छात्र हो, सबको नीतीश कुमार पर अटूट विश्वास है। नीतीश कुमार की कार्यशैली का प्रभाव इस बार के छात्र संघ चुनाव पर साफ दिखा है। राजद प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी ने महागठबंधन की जीत बताया है। उन्होंने कहा कि विश्वविद्यालय में महागठबंधन का दबदबा कायम रहा। हालांकि चुनाव में छात्र जदयू और छात्र राजद के प्रत्याशी एक दूसरे को टक्कर दे रहे थे। कांग्रेस प्रवक्ता कुंतल कृष्णा ने कहा है कि पटना विवि के छात्रों ने देश में सांप्रदायिक शक्तियों का साथ देने वाली ताकतों को नकार दिया है। बहरहाल उधर विपक्षी दल भाजपा ने राजद और तेजस्वी पर कड़ा हमला किया है। पार्टी प्रवक्ता अरविंद सिंह ने कहा कि राजद के युवराज तेजस्वी यादव को छात्रों ने नकार दिया है। तेजस्वी यादव एक सीट के लिए तरसते रह गए। वो पटना विश्वविद्यालय चुनाव में किसी काम के नहीं रहे। जदयू की जीत पर बीजेपी प्रवक्ता ने कहा कि तकनीकी एवं प्रशासनिक मैनेजमेंट से जीतने में सफल हो गई। बीजेपी ने चुनाव में प्रशासनिक गुंडों का इस्तेमाल का भी आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार ने फिर राजद को औकात दिखा दी। patna यूनिवर्सिटी स्टूडेंट इलेक्शन के समापन के बाद अब bihar की राजनीति में वार का जो सिलसिला है वो शुरू हो गया है, आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला जारी है और ऐसे में ये कहा जा रहा है कि जदयू और राजद की जो छात्र संघ चुनाव की लड़ाई थी उसमें जदयू ने राजद को कहीं का नहीं छोड़ा। इतना ही नहीं, बीजेपी को भी जदयू ने काफी पीछे पछाड़ दिया और जदयू ने एक बार फिर से ये साबित कर दिया कि वो ग्राउंड लेवल पर कितनी मजबूत है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की लोकप्रियता हर वर्ग में है और इस बात को patna यूनिवर्सिटी इलेक्शंस ने साबित कर दिया, जहां फाइव आउट ऑफ फोर सीट्स छात्र जदयू ने अपने कब्जे में लिया है। फिलहाल के लिए इस अपडेट में इतना ही। नमस्कार।